सारी बार कस्टमर की कंप्लेन आती है कि इसमें से पानी नहीं आ रहा है यह जो नौच है उसमें से पानी नहीं आ रहा है बार तो बहुत बार ऐसी जो यह पानी जो रहता है उसमें कच्रा आ जाता है तो कच्रे के इसाब से वह नोजल में यह नोजल में जो है वह फस जाता है ये नोजल जो आगे वो नोजल है ये नोजल में फस जाता है तो इसके लिए आपको ऐसा वायर लेना है ये जो वायर है ये कॉपर का वायर है एक दम पतला सा वायर है और इसमें आप ये छीलोगे ना एक ही वायर निकलेगा इसमें से एक सिंगल वायर रहेगा ये ऐसा सिंग ये निकलेगा तो ये वायर जो है आपको इसके अंदर ये डालना है कि एकदम पतला सा वायर है तो ऐसे आपको लंबा थोड़ा वायर लेना है और इसमें एकदम फतला वायर ऐसे डालना है पूरा है आप जैसे जैसे डालोगे न अब तो व अंदर जाता जारेगा और अंदर जो को अगर कुछ कच्रा फसा तो यह आपका निकल जाएगा थोड़ा सीधा करना है मिन जब अगर कुछ टेड़ा हो जाए तो इसको थोड़ा सीधा करना है या तो दूसरी जगह से जाल देना है थोड़ा आधा फूट जैसा आपको अंदर जाने देना है ताकि अंदर कुछ कच्छरा फस गया हो न तो वह आपका निकल जाए दिरे से डालते रहोगे तो वह अंदर जाता रहेगा हमने अल्मोस्ट यह एक फूट से भी ज्यादा वायर है यह हमने अभी डाल दिया आधा फूट से भी उपर यह आधा फूट से उपर वायर डाल दोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा इधर तक वायर चला जाए रहा तो अंदर से वह कचरा निकल जाएगा और काम आपका हो जाएगा यह जो नली में से जो पानी उपर जाता है तो यह पानी में अगर कुछ कचरा फसा हो तो यह उपर पानी आने नहीं देता है तो उसके वज़़े से यह दिक्कत आती है